नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel learn till life में। तो आज है 9th November और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये हमारा सोशल मीडिया है, अगर आपको सेशन का PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम से ज्वाइन कर सकते हैं। तो तीनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। फिर शुरू करते हैं। तो आइए देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट वर्ड क्या रहने वाला है। सबसे फर्स्ट वर्ड है मेलोड्रामा। मेलोड्रामा की बात करें तो ये एक नाउन है। मेलोड्रामा क्या है? एक नाउन है। इसका मीनिंग होता है स्टोरी, प्ले और novel that is full of existing event and in which the character and emotion seems to exaggerated to be real. मतलब कोई ऐसा कहानी हो, कोई एक प्ले हो, मतलब जो ड्रामा वगैरह होता है, नाटक हो या फिर कोई नोवेल हो, ठीक है, उपन्यास हो, जो क्या हो एग्जिस्टिंग इवेंट से भरा हुआ हो, जो मतलब जो इवेंट हमारे आसपास में घट रहा हो उस चीज़ से वो भरा हुआ है और जिसमें जो कैरेक्टर है और जो इमोशंस है वो क्या है, एग्जैगरेटेड हो और मतलब लग रहा हो कि वो एकदम रियल हो, सच्चा हो, तो मेलोड्रामा बोलेंगे उसको। क्या बोलेंगे? मेलोड्रामा, यानी कि नाटक। जो नाटक वगैरह होता है आप देखे होंगे, जो भी अगर आपके गांव आसपास के जगह पे होता है तो वो क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा मतलब वो इमोशन से भरा होता है, एकदम रियल टाइप में होता है, तो उसको मेलोड्रामा बोलते हैं, यानी कि नाटक। सिनोनिम्स की बात करें तो ड्रामा हो सकता है, ट्रेजेडी हो सकता है, प्ले हो सकता है, फिर फार्स हो सकता है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे बहुत सारे बुक में भी क्या होता है, स्टोरी होता है, जो मतलब स्टोरी का जो बुक होगा उसमें क्या होता है, कुछ ड्रामा टाइप का ही रहता है। तो मेलोड्रामा क्या होगा, एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग होता है नाटक, यानी कि नाटक में क्या होता है, जो भी चीज़ होता है एकदम रियल होता है, वो ऐसा लग रहा है कि जो हमारे आसपास में घटना होती है डेली इवेंट, उससे रिलेटेड करके जो होता है उसको क्या बोलते हैं, मेलोड्रामा बोलते हैं। तो देखिए ये सेशन में क्या होता है कि पहले वर्ड हम देखते हैं, फिर जो वो कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, क्योंकि parts of speech directly question आता भी है बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, तो आपको ये जानना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच कैसे आइडेंटिफाई करना है। तो बहुत सारे को तो डायरेक्टली याद करना होता है और बहुत सारे जो होते हैं उनके सफिक्स होते हैं, तो जो भी सफिक्स आएंगे वर्ड के साथ साथ हम बताते चलेंगे। तो वर्ड क्या हो गया, एक बार साथ में रिवाइज करना है। वर्ड मेलोड्रामा हो गया जो एक नाउन है, ठीक है, जिसका हिंदी मीनिंग नाटक होता है। सिनोनिम्स की बात करें तो ड्रामा, ट्रेजेडी, प्ले या फिर फार्स हो जाएगा। चलते हैं सेकंड वर्ड की तरफ। देखिए इसका एक ट्रिक भी हम बता दे रहे हैं कि इसका ट्रिक क्या होगा। जो मेलोड्रामा है तो आप इसको मोना से रिलेट कर सकते हैं। जैसे वर्ड का हम ट्रिक भी बताते हैं जहाँ ट्रिक बनता है कि मोना मान लीजिए कि कोई लड़की है, तो मोना अगर आप कोई लड़की देख रही है जिसका नाम है तो वो बुरा मत मानिएगा, बस बता रहे हैं एग्जाम्पल के तौर पे कि जो मोना है वो क्या है, बहुत मेलोड्रामा करती है, यानी कि जो मोना है वो क्या क्या करती है, बहुत ज़्यादा मेलोड्रामा करती है, यानी कि नाटक करती है। तो इस तरह आप याद रख सकते हैं। और आप भी अगर ऐसा ट्रिक बनाते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, इससे बाकी लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी वर्ड को याद रखने में। तो चलते हैं सेकंड वर्ड की तरफ। सेकंड वर्ड है आयरोनिक। आयरोनिक क्या है, एक एडजेक्टिव है। आयरोनिक यहाँ पे एक एडजेक्टिव हो गया जिसका मीनिंग होता है showing that You really mean the opposite of what you are showing, यानी कि जो मतलब कह रहे हैं उसके अपोजिट का मतलब रियली मीन कर रहा है, ठीक है, वो क्या कर रहे हैं, मीन कर रहे हैं, ऐसा शो कर रहे हैं, तो विडम्बनात्मक बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, विडम्बनात्मक, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, जो विडम्बनाओं से भरा हुआ हो। सिनोनिम्स की बात करें तो सरकास्टिक हो सकता है, सेडोनिक हो सकता है, आयरोनिकल हो सकता है, फिर सिनिकल हो सकता है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, जिसका मीनिंग क्या होता है, सेम होता है। तो वर्ड क्या हो गया, आयरोनिक, जिसका जो एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग क्या होता है, विडम्बनात्मक, यानी कि जो विडम्बनाओं से भरा हुआ। अगर इसको याद रखना होगा तो इसका भी बहुत बेहतरीन ट्रिक है कि आप आयरनिक को आयरन मैन से याद रख सकते हैं। किससे, आयरन मैन से, ठीक है। तो जो आयरन मैन है उसका स्टोरी क्या है, काफ़ी ज़्यादा आयरोनिक है। तो इस तरह आप इसको याद रख सकते हैं कि आयरन मैन का स्टोरी क्या है, काफ़ी ज़्यादा आयरोनिक है। तो I hope आपको ट्रिक अच्छा लग रहा होगा। ट्रिक अच्छा लग रहा है तो वीडियो लाइक नहीं किया तो पहले वीडियो लाइक कीजिए, फिर आगे देखिए और अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। तो देखिए थर्ड वर्ड क्या है, फ्यूटिलिटी। फ्यूटिलिटी की बात करें तो एक नाउन है। नाउन क्यों है ये आप यहाँ पर बता देते हैं, सफिक्स का बात किए थे थोड़ा देर पहले। तो देखिए वर्ड के लास्ट में अगर आपको I T Y जहाँ भी दिख जाए, I T और वाई, तो समझ लीजिए कि कि वो वर्ड क्या है, एक नाउन है, ठीक है। लास्ट में चेक करना है, यानी कि एक सफिक्स है नाउन का, ठीक है, I T Y. तो यहाँ पे फ्यूटिलिटी एक नाउन हो गया जो फ्यूटाइल का नाउन फॉर्म है। तो इसका मीनिंग होता है the fact of having no purpose because there is no chance of success, मतलब कोई ऐसा चीज़ जिसका मतलब सक्सेस होने का कोई चांस ही नहीं है, जो बेकार हो उसको फ्यूटिलिटी बोलते हैं। तो हम पहले जो बहुत बार ये वर्ड कवर भी कराया है और उसका बताए थे आपको ट्रिक की जो मतलब फूटा हुआ टाइल्स होता है वो क्या होता है, फ्यूटाइल होता है, यानी कि वो बेकार होता है, उसका कोई खास यूज नहीं होता है। तो इसको ये ऐसे याद रख सकते हैं, फ्यूटा हुआ टाइल क्या होता है, फ्यूटाइल होता है, और ये उसी का नाउन फॉर्म है। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, निरर्थक, यानी कि जो जिसका कोई यूज ही नहीं है, जो सार्थक होता है उसका यूज होता है, तो सार्थक का ये उल्टा हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो यूजलेसनेस हो सकता है, पॉइंटलेसनेस, फ्रूटलेसनेस या फिर वैनिटी, तो ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे इतना बड़ा पत्थर बेवजह आप ढकेल रहे हैं तो इसका कोई फ़ायदा है, आपका सारा मेहनत क्या हो जाएगा, बेकार हो जाएगा, ठीक है। तो फ्यूटिलिटी मतलब क्या हो गया, निरर्थकता हो गया। और इसका सिनोनिम्स की बात करें तो यूजलेसनेस, पॉइंटलेसनेस और फ्रूटलेसनेस या फिर वैनिटी हो जाएगा। अब देखते हैं फोर्थ वर्ड। फोर्थ वर्ड क्या है, कॉन्फ्लिक्ट। कॉन्फ्लिक्ट बहुत कॉमन वर्ड है और बहुत बार हुआ भी है। तो कॉन्फ्लिक्ट की बात करें तो एक नाउन है, इसका मीनिंग होता है ए सिचुएशन, यानी कि एक ऐसा स्थिति जिसमें लोग या कोई संस्था हो, कोई ग्रुप हो, समूह हो या कोई देश हो, क्या हो, एक दूसरे से बुरी तरह से डिसएग्रीड हो, यानी कि मतलब बहुत स्ट्रांगली डिसएग्री हो, उनके जो विचार हैं, उनके जो थॉट है उनसे क्या हो, डिसएग्री हो, तभी तो कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है, आर्गूमेंट होता है। तो यानी कि एक सीरियस आर्गूमेंट बोल सकते हैं कॉन्फ्लिक्ट को। तो हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, संघर्ष हो सकता है, ठीक है, संघर्ष भी हो सकता है। सिनोनिम्स की बात करें तो क्लैश हो सकता है, डिस्प्यूट हो सकता है, या फिर फाइट या फिर बैटल हो जाएगा। तो ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो कॉन्फ्लिक्ट मतलब I hope आपको समझ में आ गया होगा, यानी कि जो क्लैश होता है, डिस्प्यूट मतलब किसी चीज़ को लेके आनाकानी हो गया हो, ठीक है, तो उसको कॉन्फ्लिक्ट बोलेंगे। जैसे बहुत बार होता भी है, दो देशों के बीच में कुछ ना कुछ लेकर तनाव जो बढ़ जाता है उसको ही कॉन्फ्लिक्ट बोला जाता है। नेक्स्ट है डिटरेंस। अगर डिटरेंस की बात करें तो डिटरेंस यहाँ पे एक नाउन है। डिटरेंस क्या है, एक नाउन है। इसका मीनिंग होता है the fact of making somebody less likely to do something. तो इसका अगर सिनोनिम्स की बात करें तो हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, निवारण हो जाएगा, ठीक है, निवारण हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो डिसइंसेंटिव हो सकता है, इंटिमिडेशन हो सकता है, प्रिवेंशन हो सकता है, फिर डिटर्मिनेंट हो सकता है, डिटर्मिनेंट हो सकता है। तो किसी को कुछ करने से रोक रहा है या फिर कुछ भी, तो उसको क्या कर सकते हैं, डिटरेंस बोल सकते हैं। तो अगर इसको याद रखना होगा तो याद कैसे रहेंगे कि डटे रहोगे तो डिटरेंस मिलेगा। क्या होगा, डटे रहोगे तो डिटरेंस नहीं मिलेगा, ऐसे आप इसको याद रखते हैं, ठीक है। तो अगर किसी काम में आप डटे हुए हैं, जैसे आप लगे हुए हैं अपने पढ़ाई में, डेली आप सेशन लगा रहे हैं, सब क्लास देख रहे हैं, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, तो आप ज़रूर एक बार क्या होगा, आपको लाइफ में सक्सेस मिल जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड क्या है, इंटरलोकेटर। इंटरलोकेटर की बात करें तो एक नाउन है। इंटरलोकेटर क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a person taking part in a conversation with you. मतलब कोई ऐसा इंसान जो आपके साथ कन्वर्सेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है, मतलब टेक भाग ले रहा है, जो आपसे बातचीत कर रहा है, तो उसको क्या बोला जाता है, इंटरलोकेटर बोला जाता है, ठीक है, इंटरलोक्यूटर। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, वार्तालापी, जो आपसे बात कर रहा है उसको वार्तालापी बोलेंगे। सिनोनिम्स की बात करें तो मिडिल मैन, टॉकर, कन्वर्सेशनलिस्ट या फिर स्पीकर, ये सब इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope आपको इसका सिनोनिम्स समझ में आ गया होगा। जैसे मान लीजिए कि कोई चीज़ देख के आप और आपके दोस्त बैठ के उस पर डिस्कस करने लग रहे हैं, तो आपका दोस्त वहाँ पे क्या हो गया, इंटरलोकेटर हो गया, जो यानी कि आपसे कन्वर्सेशन कर रहा है, आपसे बात कर रहा है। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, परव्यू। परव्यू की, परव्यू एक यहाँ पे एक नाउन है। परव्यू क्या है, एक नाउन है, प्रीव्यू नहीं है, ये परव्यू है, ठीक है। और इसको हम प्रीव्यू का ट्रिक से ही बताएंगे। तो आगे देखते हैं ट्रिक क्या बनने वाला है। तो पहले मीनिंग देख लेते हैं। तो इसका मीनिंग होता है with outside the limits of what a person and organisation etcetera is responsible for. तो प्रीव्यू मतलब होता है दायरा, मतलब कोई चीज़ जो कि आपके दायरे में हो, लिमिट में हो, जो आपको मतलब जहाँ तक आपका पहुँच हो, तो उसको परव्यू बोलते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो हॉरिजन, स्कोप, एम्बिट या फिर रेंज हो जाएगा। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। मतलब परव्यू क्या होता है, रेंज का सिनोनिम्स है। तो रेंज तो आपको पता ही होगा कि देखिए रेंज होता है जो दायरा होता है, मतलब कहाँ से लेके कहाँ तक। रेंज क्या होता है, कहाँ से लेके कहाँ तक, सीधे मतलब अपने भाषा में बोले तो, तो वही इसका सिनोनिम्स हो गया परव्यू। जैसे मान लीजिए कि जो प्रीव्यू होता है किसी चीज़ का, तो वो क्या होना चाहिए, हमारे प्री परव्यू में होना चाहिए, यानी कि दायरे में होना चाहिए। तो परव्यू को प्रीव्यू से याद रख सकते हैं रिलेट करके। रिलेट करना सीखिए, जब रिलेट करना सीख जाएंगे तो आसानी से वर्ड याद हो जाएगा। और अब बात कर लेते हैं होमवर्क का। तो डेली हम होमवर्क आपको देते हैं कि जो भी वर्ड आप सीख रहे हैं तो अभी सेशन लगा लीजिए, बाद में इस सारे वर्ड को क्या करेंगे, इससे सेंटेंस बना के टेलीग्राम पे शेयर करेंगे, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा टेलीग्राम पे, तो उसको ज्वाइन कर लेना है। अदरवाइज आप यहाँ पे भी चाहें तो, अगर टेलीग्राम यूज नहीं करते हैं तो यहाँ पे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। सेंटेंस बनाइए, अगर आप एक सिंसियर स्टूडेंट हैं तो सेंटेंस बनाने आना चाहिए। डेली सेंटेंस बनाने से क्या होता है कि जब धीरे धीरे वो वर्ड आपके दिमाग में बैठ जाएगा और आप सोचने का क्षमता बढ़ जाएगा। और जब अगर आप एग्जाम क्लियर कर लेते हैं, मान लीजिए N D A C D S का, तो क्या होगा आगे चल के जब एसएसबी में जाएंगे तो वहाँ काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है, क्योंकि वर्ड सेक्शन होता है एसएसबी में और वहाँ पे वर्ड एसोसिएशन टेस्ट होता है, वहाँ पे वर्ड से आपको सेंटेंस बनाना होता है। तो आप अभी से ही प्रैक्टिस करेंगे तो ज़रूर आपको आगे चल के हेल्प होगा। तो नेक्स्ट वर्ड क्या हो गया, सेड हो गया, जो एक वर्ब है। इसका मीनिंग होता है to get rid of something that is no longer wanted, मतलब कोई चीज़ जिसे आप ज़्यादा टाइम तक नहीं चाहते हैं उससे बाहर निकालना, उसको सेड बोलेंगे। क्या बोलेंगे, बाहर निकालना। जैसे सेड मतलब आप सुने होंगे जब, जब सीजन चेंज होता है तो जो पेड़ पौधे होते हैं वो अपने लीव्स को क्या कर देते हैं, सेड कर देते हैं, यानी उसको त्याग देते हैं, छोड़ देते हैं और फिर बाद में नए नए पत्तियाँ उस पर उग जाती है। तो सेड मतलब सालिका बोल सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो सेक, स्पील, कैबिन या फिर ड्रॉप बोल सकते हैं। तो देखिए ड्रॉप मतलब क्या होता है कि गिरा देना किसी चीज़ को, जैसे पेड़ पौधे को अभी बता ही दिए एग्जाम्पल के तौर पे कि अपने पत्तियाँ क्या कर देती है, गिरा देती है। Ninth word, ninth number word है टॉर्पेडो। टॉर्पेडो एक तरह का क्या है, तूफान टाइप का है जो समुद्र वगैरह के साइड में उठता है। तो टॉर्पेडो एक यहाँ पे क्या हो गया, नाउन हो गया, जिसका मीनिंग होता है a long narrow bomb that is fired under the water from a ship और submarine and that explodes when it hits a ship etcetera. देखिए टॉर्पेडो एक तरह का मतलब बॉम्ब मिसाइल भी यूज किया जाता है जब हम फायर करते हैं, कहाँ से, पानी के अंदर करते हैं, फ्रॉम ए शिप और सबमरीन, यानी कि जो पनडुब्बी वगैरह होता है या फिर जहाज वहाँ से फायर करते हैं और जब वो हिट करती है दूसरे शिप पे तो क्या करता है, वहाँ पे थोड़ा सा तूफान टाइप का उठ के आ जाता है, उसको भी टॉर्पेडो बोलेंगे। तो टॉर्पेडो का हिंदी सिनोनिम्स सीधे क्या होता है, टॉर्पेडो ही होता है। सिनोनिम्स सबमरीन, ग्रिंडर, गन स्लाइंगर या फिर शूटर हो सकते हैं। यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या हो गया, टॉर्पेडो। तो टॉर्पेडो एक तरह का तूफान भी होता है और ये टॉर्पेडो मतलब हो गया कि मिसाइल वगैरह फायर करना, जब वो हिट करे दूसरे पे तो उसको टॉर्पेडो बोलेंगे। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ और ये लास्ट वर्ड है आज के सेशन का, तो वर्ड है टैक्टिकल। टैक्टिकल एक एडजेक्टिव है। टैक्टिकल क्या है, एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है connected with the particular method you use to achieve something, मतलब कुछ हासिल करने के लिए एक बेहद खास तरीका यूज करना। जैसे मान लीजिए कि कोई हम लोग क्वेश्चन बनाने के लिए ट्रिक भी सीखते हैं जो आसानी से बन जाए और बहुत कम टाइम में बन जाए, तो उसको ट्रिक बोलते हैं, लेकिन टैक्टिक भी बोल सकते हैं। तो वह टैक्टिकल क्या हो गया, एडजेक्टिव फॉर्म हो गया टैक्टिक का, जिसका हिंदी मीनिंग अगर बात करें तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, सामरिक हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, सामरिक। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स क्या हो सकता है, स्ट्रेटेजिक हो सकता है, प्रूडेंट हो सकता है, पॉलिटिक हो सकता है या फिर कैलकुलेटेड हो सकता है। तो I hope आपको टैक्टिकल वर्ड समझ में आ गया होगा। जैसे आप इसको याद रखना होगा तो ऐसे याद रख सकते हैं कि जब आप ट्रैक पे जाते हैं, ट्रैक पे यानी कि जो रन रनिंग वाला ट्रैक वगैरह होता है, तो वहाँ पे थोड़ा सा टैक्टिक की ज़रूरत होती है। क्या टैक्टिक की ज़रूरत होती है रेस में जीतने के लिए, तो वो सारे टैक्टिक अगर आप फॉलो करेंगे तो रेस जीत सकते हैं। तो I hope आपको ऐसे ट्रिक के थ्रू वर्ड आसानी से बहुत सारा याद हो गया होगा। तो आज सेशन पे अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए होमवर्क हम डेली देते हैं, तो होमवर्क अगर जो स्टूडेंट बनाते हैं उसका यहाँ पे दिखाया जाता है। तो कल पता नहीं लोग क्यों नहीं देखे हैं और होमवर्क क्यों नहीं बनाया, तो जो भी होमवर्क बनाते हैं उनका यहाँ पे कमेंट कर में दिखाया जाता है। कोई रीज़न हो सकता है कि कोई होमवर्क नहीं बनाया होगा।
क्योंकि कल गंगा नहान भी था तो लोग कहीं मेला वगैरह घूमने चले गए होंगे इस वजह से, या फिर ग्रहण था तो क्या पता कहीं कहीं ग्रहण में पढ़ाई भी नहीं होता होगा, मतलब जो भी रीज़न होगा। लेकिन अगर आप सिंसियर स्टूडेंट हैं तो होमवर्क बनाइए, खुद आपको कुछ टाइम बाद बेनिफिट दिखने को मिलेगा कि हाँ होमवर्क बनाने से क्या फ़ायदा होता है। तो ज़रूर होमवर्क बनाइएगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं फिर अगले सेशन में। जय हिंद।